Namaskar doston, मैं हूं Sumit और स्वागत है आपका its sumit kumar की एक और नई video में। आज की इस video में मैं बात करने वाला हूं steering wheel, flat bottom steering wheel के बारे में कि एक्चुअल में गाड़ी में इसके क्या फ़ायदे हैं और ये गाड़ी में क्यों दिए जाते हैं। tata tiago है मेरे पास, इसमें flat bottom steering wheel नहीं है क्योंकि ये 2019 वाला वेरिएंट है, लेकिन इसके बाद जो वेरिएंट आया है लेटेस्ट 2020 2021 में, उसमें Flat bottom steering wheel है। तो प्रैक्टिकली कुछ बात कर ली जाए कि क्या इसके फ़ायदे हैं, क्या इसके नुकसान हैं, क्यों आपको steering flat bottom steering wheel वाली गाड़ी चुननी चाहिए और क्यों नहीं चुननी चाहिए। तो भाई steering wheel को देखते हुए अगर steering wheel की बात समझाई जाएगी तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो मैं गाड़ी में बैठ जाता हूँ और ठीक है। Flat bottom steering wheel गाड़ियों में आना शुरुआत कैसे हुआ, इसकी कहानी की बात अगर मैं आपसे थोड़ी सी करूं तो कुछ भी नहीं, रेसिंग कार्स में कुछ इस तरीके का steering wheel आता था, एकदम ऊपर से भी थोड़ा सा flat रहता था, हल्का सा नीचे की तरफ से भी flat रहता था और साइड से जो है डिज़ाइन वैसे ही रहती थी और उसमें काफ़ी सारे कंट्रोल्स दिए गए हैं। अब आजकल आपने देखा होगा कि भाई रेसिंग का क्रेज काफ़ी ज़्यादा चलने लग गया है, मतलब कि <laughs> गाड़ियाँ लोग बाग, मतलब ऑब्वियस सी चीज़ है यार, गाड़ियाँ चलने के लिए रहती तो कैसे स्पीड में चलें, ये वो सारी चीज़ें तो कंपनियों के दिमाग में भी आया भाई कि रेसिंग गाड़ियों से काफ़ी सारी चीज़ें सीखनी चाहिए, जैसे कि पीछे की तरफ स्पॉइलर वगैरह कैसे क्या लगाया जाता है, वो सारी चीज़ें रेसिंग गाड़ियों से इंस्पायर्ड है। वैसे ही Flat bottom steering wheel भी रेसिंग कार्स से ही इंस्पायर्ड है। अब ये जो ज़्यादातर आप देखते होंगे Flat bottom steering wheel, ये आपको केवल दिखता होगा एक तो हैचबैक्स हैचबैक्स कार में दिखता होगा और सेडान कार्स में दिखता होगा और सब फोर मीटर में भी आने लग गया आजकल। नेक्सॉन में भी अभी अपडेट आया है लेटेस्ट, उसमें आपको Flat bottom steering wheel शायद देखने को मिल जाता है। तो ये तो भाई बात हो गई कि कैसे आपको Flat bottom steering wheel इन गाड़ियों में देखने को मिल जाता है, क्या इसके पीछे रीज़न था, अब ये एक्चुअल में किस काम का है वो हम बात कर लेते हैं। तो आपको एक कमाल की बात मैं बताना चाहता हूँ कि Flat bottom steering wheel किसी भी काम का नहीं होता है आपकी गाड़ी में, मतलब कि प्रैक्टिकल वे में Flat bottom steering wheel का कोई भी रोल नहीं रहता है। लेकिन फिर भी अगर मैंने बात करी है कि Flat bottom steering wheel के क्या फ़ायदे हैं, तो कुछ फ़ायदे लोगों ने निकाल रखे हैं अपनी तरफ से, उसके बारे में बता ही दूं तो आ, मतलब वैसे तो काफ़ी नॉनसेंस ही बात लगेगी, लेकिन फिर भी फ़ायदे अगर आप छोटे मोटे जानना चाहें कि क्या फ़ायदे हो सकते हैं तो उसकी हम बात कर लेते हैं। सबसे पहला फ़ायदा है डिज़ाइन एंड लुक्स का। तो डिज़ाइन एंड लुक्स के बारे में आप देखेंगे तो जिन भी गाड़ियों में आपको Flat bottom steering wheel देखने को मिल जाता है, उसमें थोड़ा सा गाड़ी की जो लुक है इंटीरियर्स की स्पेशली वो एनहेंस होकर के आती है, काफ़ी ज़्यादा अच्छी सी लुक लगती है, एक थोड़ा सा स्पोर्टी सा टच देती है गाड़ी को। दूसरा फ़ायदा ये है कि यहाँ से जब steering wheel अपना flat रहता है, तब आपको गाड़ी के अंदर इनग्रेस और ईग्रेस, आप समझ पा रहे होंगे क्या कहना चाह रहा हूँ, गाड़ी के अंदर चढ़ना और उतरना जो होता है वो थोड़ा सा इजी हो जाता है because of the, क्योंकि जैसे ही आप रखेंगे, आप देख सकते हैं मैंने पहला पैर रखा और यहाँ पे मैं तो खैर थोड़ा सा दुबला हूँ, यहाँ पे थोड़ी सी गैप है, लेकिन कोई मोटा व्यक्ति है तो उसके लिए थोड़ी सी स्पेस जो है वो यहाँ पे बढ़ जाती है। तो इन टर्म्स ऑफ स्पेस आपको थोड़ा सा steering wheel जो है Flat bottom थोड़ा सा अच्छा पॉजिटिव पॉइंट में ये चला जाता है। नुकसान इसके कुछ भी नहीं है मेरे हिसाब से, लेकिन फ़ायदे भी कोई ख़ास नहीं है। ये तो अब खैर ज़बरदस्ती निकाले हुए फ़ायदे मैं आपको बता रहा हूँ। तीसरा फ़ायदा ये है कि जो हैंडल की ग्रिप है नीचे की तरफ से अगर आप पकड़ना चाहेंगे तो वो काफ़ी अच्छी आएगी। और इसी में एक चीज़ और जोड़ लें कि आपको स्टार्टिंग में अगर कोई गाड़ी वगैरह चलाना आप सीख रहे हैं तो आपको जो गाड़ी के टायर की डायरेक्शन है उन्हें जज करने में काफ़ी ज़्यादा आसानी होती है Flat bottom steering wheel के कारण। थ्री स्पोक किसी भी steering wheel में वैसे ये चीज़ जज करने में दिक्कत नहीं होती, लेकिन थोड़ा सा और इजी कन्वीनियंट हो जाता है अगर आपकी गाड़ी में Flat bottom steering wheel है। बाकी Flat bottom steering wheel का प्रैक्टिकल टर्म्स में कोई भी खास यूज़ नहीं है मेरे हिसाब से। मैंने नेट पे सर्च भी किया, कोई प्रैक्टिकल यूज़ मुझे नहीं मिला। तो अगर आप गाड़ी लेते समय Flat bottom steering wheel नाम के फीचर के पीछे भाग रहे हैं तो कोई मतलब वाली बात नहीं है। कोई अच्छा फीचर ढूंढिए जो प्रैक्टिकल वे में आपकी गाड़ी में काम आए। Flat bottom steering wheel भाई कतई फालतू बकवास फीचर है, लेकिन आ रहा है कोई बात नहीं, उससे नुकसान भी नहीं है लेकिन फ़ायदे भी कोई नहीं है। केवल डिज़ाइन या लुक सी थोड़ी सी जो चीज़ है वो आपकी गाड़ी में एनहेंस ये करता है। उम्मीद है आपको video पसंद आई होगी। यदि video पसंद आई है तो आप video को लाइक कर सकते हैं। अगर चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप चाहें तो मुझे instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक एंड मेरा यूज़र आईडी आपको स्क्रीन पर शो हो रहा होगा। मिलता हूं जल्दी आपसे अगली video में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, thanks for watching.